राम राम जी सारे ना, होपफुली सारे ठीक ठाक होंगे। तो आज की वीडियो में बात करेंगे Mdu के एग्जाम्स के बारे में, यानी कि जो आपके एग्जाम्स Mdu कैंपस के होते हैं या फिर आपके Mdu के एफिलिएटेड कॉलेजेज में होते हैं, तो उनमें आपको पेपर करने के लिए जो हेल्प मिलती है वो आपको कहाँ से मिलती है कि आप एग्जाम नोट से कर सकते हो पेपर, या फिर आप कर सकते हो अपने फ्रेंड्स वगैरह से, या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह कर सकते हो। तो इसमें मैंने एक पॉइंट पहले वाली वीडियो में बताया था कि आप old question paper भी कर सकते हो। तो old question paper आपकी कैसे हेल्प करते इसके बारे में आज की वीडियो में फुल डिटेल में बात करेंगे, तो वीडियो को आखिरी तक जरूर देखना। तो सबसे पहले बात करते कि आपको old question paper ही क्यों करने चाहिए साथ में। तो मैं ये नहीं बोलता पहली चीज़ तो कि सिर्फ old question paper ही करो, ओके। आप old question paper हेल्प मिल सकती है आपको, बहुत ज़्यादा हेल्प मिल सकती है, तो आप old question paper ज़रूर करें। तो स्पेशल ओल्ड क्वेश्चन के पेपर के बेस पे भी ना रहे, ओके, क्योंकि कई बार ये है कि आपको तीन चार साल के अरेंज नहीं हो पाते और आप एक दो साल के करके जाओगे तो ये है कि आधा ही पेपर आता है, ठीक है। आधे में से फिर कुछ टीचर काट लेता, कुछ आप ही ऐसी फतेह करके आते हो तो बहरी आनी कन्फर्म है। तो इससे अच्छा आज की वीडियो में बताएंगे कैसे कैसे क्या आपको हेल्प मिल सकती है। तो सबसे पहले आपको तीन साल के चार साल के old question paper ले लेने हैं। तीन चार साल के old question paper ले लिए, उसमें क्या है कि आपको यूनिट वाइज आपको क्वेश्चन है वो मिलेंगे, ओके। जैसे आपकी पांच यूनिट होती है, सोलह सोलह नंबर की होती है, अस्सी नंबर का पेपर में, तो आपको क्या है कि सोलह नंबर के जैसे फर्स्ट यूनिट है, सेकंड यूनिट है, थर्ड यूनिट है, फोर्थ है और फिफ्थ यूनिट आपकी होती है छोटे क्वेश्चन। तो फर्स्ट यूनिट जैसे आपने ले लिए चार साल के Question Paper ले लिए, तो फर्स्ट यूनिट में से पहली एक साल में दो क्वेश्चन, चार साल यानी कि चार साल में आठ क्वेश्चन हो गए आपके। एक यूनिट में से अगर आपके आठ क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेते हो तो ये है कि आपकी मोस्टली यूनिट है वो कवर हो जाती है। जो आपके इंपॉर्टेंट अनइम्पोर्टेंट सारे के सारे Question Paper है वो चार साल के क्वेश्चन में आ जाते हैं, ओके। तो चार साल के अगर आपने एक यूनिट के पेपर कर लिया, यानी कि एक यूनिट में से आपने आठ क्वेश्चन कर लिए, ओके, आठ में से ये आप बोलोगे कि रिपीट भी होते, तो मान लिया कि आपके चार क्वेश्चन रिपीट हो गए, तो चार एक क्वेश्चन मान लो, ठीक है, जो रिपीट हो रखा, और चार अलग से पांच क्वेश्चन बन गए जाते हैं, ठीक है। पांच क्वेश्चन अगर आप अच्छे से प्रिपेयर करोगे वो उनमें से एक क्वेश्चन क्या आएगा नहीं, कन्फर्म आएगा, ओके। तो आप देख भी सकते हो आपका जो क्वेश्चन है वो आ जाएगा आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद सेकंड यूनिट में भी सेम चीज़ करनी है, थर्ड यूनिट में भी सेम चीज़ करनी है, फोर्थ में भी सेम करनी है, क्योंकि ये होते हैं बड़े क्वेश्चन, ओके। उसके बाद आ जाते हैं छोटे क्वेश्चन। छोटे क्वेश्चन ये होता है कि आपके कई बार तो चार चार नंबर के चार क्वेश्चन आ जाते हैं, कई बार आपके दो दो नंबर के आठ क्वेश्चन आ जाते हैं। इनको कैसे प्रिपेयर करें? पहली चीज़ तो आपको हेल्प बुक वगैरह में क्वेश्चन नहीं मिलते और हम इनको प्रिपेयर भी नहीं करते। तो इनको प्रिपेयर करने का जो ईजी तरीका वही है कि आप चार पाँच साल के पीछे वाले क्वेश्चन उठा लो, उनमें से क्या है कि आपको मोस्टली आपको पता भी नहीं होगा कि हाँ ये क्वेश्चन भी आ सकता जो उसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इससे बढ़िया तरीका यही है कि आपको Question Paper है वो रिपीट आते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन है, अगर सोलह नंबर के छोटे क्वेश्चन की बात करें तो आपके मान लो कि आठ क्वेश्चन में से दो तीन क्वेश्चन तो एक साल के आएंगे रिपीट, ठीक है।
अब ये तो है नहीं कि नया नया सिलेबस आएगा, वही है कि रिपीट रिपीट हो रहे हैं आपके क्वेश्चन, तो वही आएंगे। तो आपको क्या करना है कि चार या पाँच साल या फिर जो भी आपको जितने मिले तो आप वो लेके उनके जो छोटे क्वेश्चन है वो भी आपको जरूर प्रिपेयर करने हैं। जो दो नंबर वाले क्वेश्चन है उनको चार नंबर के हिसाब से प्रिपेयर करना, और जो चार नंबर वाले हैं उनको आपको बड़े क्वेश्चन के हिसाब से प्रिपेयर करना है, क्योंकि जितना हम याद करते हैं उससे फिफ्टी परसेंट ही लिख के आते हैं और नंबर आते हैं पच्चीस परसेंट। ठीक है, तो इसके हिसाब से ये आपको ये चीज़ें करनी है। ओके, तो अब बात करते हैं कि आपने पेपर तो कर लिया, सारे क्वेश्चन भी निकाल लिए old question paper से, अब old question paper लाए कहाँ से, मिलेंगे कहाँ पे, तो इस चीज़ के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं कॉलेज में या फिर जो बच्चे यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं तो लाइब्रेरी। ओके, लाइब्रेरी में हर साल आपके जो क्वेश्चन पेपर वो कलेक्ट करके एक बुकलेट बना के रख दिए जाते हैं। आप अपनी लाइब्रेरी में ये चीज़ पता कर सकते हो, अगर नहीं है तो उनको रिमाइंड करवा देना, अगली बार से रखना शुरू कर दे। ओके, तो Mdu के लाइब्रेरी मोस्टली क्वेश्चन पेपर मिल जाते हैं, हमारे तो मिलते हैं भाई, बाकी का आप देख लेना। हर एक जो सब्जेक्ट का, हर एक डिपार्टमेंट का रैक है अलग अलग, जैसे जूलॉजी का अलग, बॉटनी का अलग, पॉलिटिकल का अलग, पब्लिक एड का अलग, हिस्ट्री का अलग, तो इस हिसाब से आप वहाँ पे old question paper मिल सकते हो, तो आप वहाँ पे जाकर क्वेश्चन देख सकते हो। इसके साथ ही बात करते हैं दूसरा ऑप्शन है कि आपका हेल्प बुक या फिर आपके एग्जाम नोट्स के पीछे, यानी कि जिन भी स्टूडेंट्स के पास आपको हेल्प बुक है आपके सब्जेक्ट की या फिर एग्जाम नोट है, तो उसके पीछे भी आपके दो तीन साल के क्वेश्चन पेपर है वो आपको मिलते हैं, तो आप वहाँ से भी अपने जो क्वेश्चन पेपर के लिए प्रिपरेशन कर सकते हो। उसके साथ ही बात करें तो और कहाँ से मिल सकते हैं आपको, और मिल सकते हैं आपके जो आगे के क्लासमेट है, यानी कि आपके सीनियर है, सुपर सीनियर है, उनसे आप बॉन्डिंग कर लो डायरेक्टली। अगर आपका कोई नोन है या फिर आपका मतलब कनेक्शन में नोन आपका कोई दोस्त है, उसका जो सीनियर दोस्त है, तो वो आपको जो old question paper है वो दिलवाने में हेल्प कर सकता है, तो आप उनसे भी old question paper ले सकते हो और उनसे old question paper लेके आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। और जो लास्ट और फाइनल आपका एक और रह गया वो है आपका यूट्यूब और गूगल, यानी कि आपको यूट्यूब पे डायरेक्ट सर्च कर लेना। बहुत सारे आपकी वेबसाइट है जहाँ पे आपको old question paper मिल जाएंगे। उसके साथ साथ यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल है, जैसे MDU old question paper है एक, तो एक आपका Mdu हेल्प है, वहाँ पे भी old question paper अपलोड करते हैं। एक Mdu ऑफिशियल है, वो भी Mdu के जो old question paper है वो सब्जेक्ट वाइज आपके अवेलेबल करवाते हैं, तो आप वहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट में डाउनलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। तो आप वहाँ से डाउनलोड करके उसके बाद आप अपनी जो प्रिपरेशन है वो कर सकते हो। बाकी अगर उनके पास आपके सब्जेक्ट का कोई नहीं मिलता तो मे भी आप वहाँ पे नीचे कमेंट कर सकते हो कि सर हमारा ये, ये क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करवा दो, अगर उनके पास होंगे तो वो ज़रूर आपको प्रोवाइड करवाएंगे। सो आज की वीडियो में इतना ही था, तो मिलते हैं जल्दी ही नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए राम राम।